तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि arbi ki sabzi हम restaurant में किस तरह से बनाते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है और अरवी की जो सब्ज़ी है वो हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद रहती है। तो यहाँ पर हम अरवी की सब्ज़ी जो बनाएंगे वो आठ से दस व्यक्तियों के लिए बनाएंगे। उसके लिए यहाँ पर हमने करीबन दो किलो अरवी ली है और अरवी को हमें अच्छे तरीके से साफ़ करना है, क्योंकि अरवी के ऊपर काफ़ी सारी मिट्टी रहती है। तो इसको कुछ टाइम के लिए गला कर और अच्छे तरीके से धो लीजिएगा। तो हमने यहाँ पर अरवी को अच्छे तरीके से धो ली है और कुकर के अंदर ऐड कर दिया है और कुकर के अंदर हमें बॉईल करना होगा। तो यहाँ पर हमने मीडियम गैस पर दो सीटी ले ली है और इसका जो ढक्कन है उसको ओपन कर दिया है। इसके बाद इसको हम छान लेंगे, यानी कि जो इसका पानी है उसको अलग कर लेंगे। इसके बाद इसको कुछ टाइम के लिए रहने देंगे और इसको ठंडा होने देंगे। तो इसको ठंडा होने के बाद हम इसके जो छिलके हैं वो इस तरह से उतार लेंगे चाकू की सहायता से। और आप चाहें तो चाकू पर और अपने हाथ पर थोड़ा सा तेल लगा लीजिएगा। तो यहाँ पर हमने सभी अरवी को छील लिया है। इसके बाद अरवी के यहाँ पर छोटे-छोटे टुकड़े कर लेंगे इस तरह से। सभी के यहाँ पर हम टुकड़े कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर हमने एक कढ़ाई को गैस पर चढ़ा दिया है और इसके अंदर हमें कुकिंग ऑयल को ऐड करना है। तो करीबन यहाँ पर हमने 300 ग्राम कुकिंग ऑयल को ऐड कर दिया है। उसके बाद जैसे हमारा तेल गर्म हो जाए उसके बाद एक टेबल स्पून करीबन जीरा को ऐड करेंगे और एक कप बारीक चॉप करी हुई लहसुन को ऐड करेंगे। सात से आठ बारीक चॉप करी हुई हरी मिर्च को ऐड करेंगे और करीबन 10 से 15 सेकंड के लिए इसको चलाएंगे, जिससे कि लहसुन थोड़ी सी ब्राउन हो जाए, करीबन 30 से 40 परसेंट। इसके बाद यहाँ पर तीन मीडियम साइज़ के बारीक कटे हुए प्याज को ऐड करेंगे। हमारे जो प्याज और लहसुन ब्राउन हो जब तक हम एक बाउल के अंदर दही लेंगे। तो यहाँ पर करीबन 200 ग्राम हमने दही लिया है और दही के अंदर सूखे मसाले को ऐड करेंगे। तो यहाँ पर हमने चार टीस्पून लाल मिर्च पाउडर को ऐड कर दिया है, तीन टीस्पून धनिया पाउडर को ऐड कर दिया है, दो टीस्पून हल्दी पाउडर को ऐड कर दिया है और तीन टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर को ऐड कर दिया है, जिससे कि काफ़ी ज़्यादा हमारी जो सब्ज़ी है वो टेस्टी भी बनेगी और इससे कलर काफ़ी अच्छा आता है सब्ज़ी के अंदर। अब हमें हाथों की सहायता से इसको अच्छे तरीके से मिला लेंगे सभी को। और इसके बाद यहाँ पर जो हमारा प्याज और लहसुन है वो ब्राउन हो चुके हैं। तो इसके अंदर एक कप करीबन अदरक लहसुन के पेस्ट को ऐड कर देंगे और अदरक लहसुन के पेस्ट को हमें खुशबू आने तक पकाएंगे। अब हमें यहाँ पर तीन मीडियम साइज़ के बारीक कटे हुए टमाटर को ऐड कर देंगे और थोड़ा सा यहाँ पर चम्मच को चला लेंगे ताकि जो हमारे टमाटर हैं वो भी थोड़े से तेल के अंदर भुन जाए। और अब हमें ये जो दही और सूखे मसाले का पेस्ट है इसको हम ऐड कर देंगे। तो हाथों की सहायता से अच्छी तरीके से सभी को ऐड कर देंगे।
बाउल के अंदर थोड़ा सा पानी भी मिलाकर ये भी ऐड कर देंगे और मीडियम गैस पर लगातार चम्मच को चलाते रहेंगे। मसाले को तेल छोड़ने तक अच्छी तरीके से पका लेंगे, करीबन दो से तीन मिनट तक। तो यहाँ पर हमारे जो मसाले हैं उन्होंने तेल छोड़ दिया है, यानी कि अच्छी तरीके से मसाला पककर तैयार है। तो अब यहाँ पर हम अरबी को ऐड कर देंगे। इसके बाद हम चम्मच से अच्छे तरीके से मिला लेंगे। अब हम यहाँ पर आवश्यकता अनुसार पानी को ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर हमने करीबन दो से ढाई लीटर पानी ऐड कर दिया है, यानी कि आठ से दस व्यक्तियों के लिए हम बना रहे हैं सब्जी को। फिर हमें स्वाद अनुसार नमक को ऐड कर देंगे और एक टेबल स्पून करीबन गरम मसाला पाउडर को ऐड करेंगे। इसको हम उबलने तक वेट करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि उबलना शुरू हो चुका है। तो यहाँ पर हमें करीबन मीडियम फ्लेम पर आठ से दस मिनट तक पकाएंगे। तो दस मिनट तक हमने अच्छे तरीके से arbi ki sabzi को पका लिया है। उसके बाद ऊपर से हरा धनिया पत्ती को ऐड कर लेंगे और arbi ki sabzi सर्व के लिए तैयार है। तो आप नान, पराठा, राइस किसी के भी साथ खा सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगी arbi ki sabzi. अगर हमारे इस restaurant के तरीके से आपने अगर सब्जी को बनाया तो।